आने वाले वर्ष 2023 को लेकर सबके मन में है कि आने वाला साल क्या होगा, कैसा होगा, लेकिन ज्योतिषी गणना क्या कहती है। हमारे साथ आचार्य पंडित Pawan Tripathi जी मौजूद हैं, जो प्रकांड विद्वान और ज्योतिषाचार्य हैं, इनसे जानेंगे। गुरु जी, आने वाला जो साल है ज्योतिषी गणना के अनुसार क्या है, कैसा है, ग्रह स्थितियाँ क्या होंगी और खास तौर पे राजनीति के बारे में अगर हम बात करें तो उसमें क्या बदलाव की स्थिति होगी, स्थिराव की स्थिति होगी।
जी जय विष्णु। है, बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने। काल की गणना का कोई ना कोई आधार होता है जो हमारे सनातनीय परंपरा में ज्योतिष शास्त्र के माध्यम से उसकी हम गणना करते हैं और उसके लिए हम हिंदू सनातन पंचांग का आधार लेते हैं। इसके अनुसार अगर हम देखें तो इस वर्ष 2023 में अमूल चूक परिवर्तन की स्थितियाँ बन रही हैं। जैसा कि हम जानते हैं, कुछ ग्रहों की गतियाँ लंबी होती हैं, एक राशि को पार करने में काफ़ी समय लेती हैं। जैसा कि हम जानते हैं शनि, जिसका नाम ही है शनैश्चर, धीरे धीरे गमन करने वाला, चलने वाला ग्रह, आपको बता दें वह राशि परिवर्तन करने जा रहा है ढाई वर्ष बाद। ये स्थितियाँ देश के लिए, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए, परिवार के लिए, व्यक्ति विशेष के लिए ये एकदम परिवर्तनकारी सिद्ध होने जा रही हैं। दूसरा ग्रह जो एक वर्ष में एक राशि को बदलता है वह है देवगुरु बृहस्पति। वो भी मीन राशि को छोड़ करके मेष राशि पर जा रहे हैं और देव गुरु बृहस्पति जो सकारात्मक ऊर्जा के, एनर्जी के स्रोत हैं, जो राष्ट्र में, समाज में, परिवार में, हर जगह जो सकारात्मक ऊर्जा है, उसके कारक ग्रह देवगुरु बृहस्पति हैं। और युति और दृष्टि ग्रहों की बहुत मायने रखती है। किसी भी वर्ष का प्रतिफल हम जब बताते हैं तो उसमें ग्रहों की युतियाँ और ग्रहों की दृष्टि, तो जैसा कि हम सनातनी पंचांग की अगर हम बात करें तो आने वाला जो संवत्सर होगा, जो वर्ष होगा, उसका जो अधिपति होगा वह बुध होगा, यानी वर्ष का राजा बुध होगा और मंत्री शुक्र होगा। इन दोनों ग्रहों में मित्रता है। बुध राजा यानी कि राज, जैसा कि आपने कहा कि राजकीय परिवेश में कैसा रहेगा, ये बहुत अच्छा रहेगा, यानी राजा और मंत्री में तालमेल रहेगा और समाज का विकास होगा। दोनों सौम्य ग्रह हैं, सौम्यता रहेगी देश में, राष्ट्र में, खास तौर से भारतवर्ष की हम बात करें तो इसमें सौम्यता रहेगी, सहजता रहेगी, पुण्य की वृद्धि होगी। हाँ, जैसा कि हम जानते हैं ग्रहों की दृष्टि की बात मैं कर रहा था, शनि जो है देवगुरु बृहस्पति को देख रहा है, एक नकारात्मक ऊर्जा और एक सकारात्मक ऊर्जा, तो ये जो है द्वंद्व बना रहेगा। जैसा कि दक्षिण पंथ और वाम पंथ, यह युद्ध चलता रहेगा। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि एक सकारात्मक ऊर्जा जो देश में है, विकास के कामों में लगी हुई है, उसके विरोधी भी होंगे, उसके आलोचक भी होंगे, उसका गलत निर्णय देने वाले लोग होंगे, ऐसा भी समाज में देखने को मिल सकता है। अगर हम विशेष पर्टिकुलर व्यक्ति विशेष की बात करें, जातकों की बात करें, तो अमूल चूक परिवर्तन देखने को मिल रहा है। मिथुन राशि और तुला राशि वाले जो जातक हैं, इनको बहुत कुछ शांति मिलने जा रही है इस नए वर्ष में, क्योंकि शनि का राशि परिवर्तन होने से अढ़ैया समाप्त हो रही है। और साढ़े साती जो धनु, मकर और कुंभ राशि वालों पर साढ़े साती चल रही थी, वह वह स्थितियाँ बदल करके अब कुंभ, मीन और मेष राशि वाले जातकों के लिए यह योग बन रहा है। यानी कि हम कह सकते हैं कि धनु राशि मुक्त हो रही है, मकर, कुंभ और मीन राशि वाले जातकों की साढ़े साती प्रारंभ हो रही है। तो अढ़ैया और साढ़े साती यह व्यक्ति विशेष के लिए, राष्ट्र के लिए अच्छी नहीं मानी गई है। इसके लिए उद्यम करना चाहिए। शनि के दिन, शनिवार के दिन काली वस्तुओं का दान करना चाहिए, जैसे कि काला कंबल हुआ, तिल का तेल हुआ, लौह लोह शस्त्र हुआ और काली उड़द हुआ, गुड़ हुआ, ये सब सामान शनिवार के दिन दान करना चाहिए, गरीबों में बांटना चाहिए और दीप दान करना चाहिए। दीप दान करने से शनिदेव बहुत प्रसन्न होते हैं। और हम बात करें तो मेष राशि वाले जातक, ये जिनके विवाह रुके हुए थे, वो मेष राशि अगर उनकी, उनका पाणिग्रहण संस्कार होगा। कुल मिलाकर के अगर हम बात करें तो ग्रहों की एक अनुकूल स्थितियां इस नए वर्ष में बन रही हैं।
जिस तरह की युद्ध की संभावनाएं, आम जनता हो, आम आदमी हो, हर कोई कहीं ये सोच रहा है कि आने वाला जो वर्ष है युद्ध तो लेकर नहीं आएगा, तो ज्योतिषी गणना इस पे क्या कहती है?
देखिए, बहुत ज़्यादा विप्लव हो, बहुत ज़्यादा उत्पातकारी योग हो, ऐसा तो नहीं दिख रहा है, लेकिन फिर भी जैसा कि हमने कहा, देवगुरु बृहस्पति पर शनि की दृष्टि है, यानी जो सकारात्मक स्रोत है, सकारात्मक ऊर्जा है, उस पर कुदृष्टि पड़ी हुई है, नकारात्मक भाव पड़ा हुआ है। तो कुछ समय के लिए ऐसा हो सकता है कि युद्ध की स्थिति बन जाए, लेकिन युद्ध महायुद्ध होने की संभावनाएं कहीं दूर दूर तक इस संवर, इस वर्ष में नहीं दिख पड़ रही हैं।
महामारी की बात करते हैं तो महामारी क्या असर दिखा पाएगी 2023 में?
जी, अगर हम भारतवर्ष की बात करें तो ऐसी जैसा कि दो वर्ष पूर्व ग्रहों की स्थितियां बनी थी, यानी कि शनि और बृहस्पति की जो युति हुई थी, वह स्थिति नहीं है, ऐसी स्थिति बनने वाली नहीं है, खासतौर से भारतवर्ष में। हाँ, लेकिन सावधानी अपेक्षित है। क्यों? क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि युति और दृष्टि, यानी कि देवगुरु बृहस्पति पर शनि की दृष्टि है, तो यह अच्छी बात नहीं है, यह भय का वातावरण पैदा कर सकती है। जो स्थिति पहले थी वो स्थिति नहीं होने वाली है, लॉकडाउन की स्थिति नहीं होने वाली है, लोग सुरक्षित रहेंगे। और ये दो वर्ष पूर्व जो हमने स्थितियां देखी थी, एक भयंकर महामारी के रूप में बहुत से लोग मर रहे थे, वो स्थिति भारतवर्ष के संदर्भ में दूर दूर तक दिखाई नहीं पड़ रही है।
तो आचार्य पंडित Pawan Tripathi जी, जो न सिर्फ ग्रहों की चाल को बता रहे थे बल्कि बदलाव का भी जिक्र करते हुए नजर आए और इसके साथ ही इन्होंने वो उपाय भी बताए कि आखिर आप अपने ग्रहों को शांत कैसे कर पाएंगे। कैमरामैन विशेष के साथ नीतीश कुमार पांडे, ABP Ganga, वाराणसी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।